हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग टाइप ऑफ pumps के बारे में जानेंगे कि कितने टाइप्स के pump होते हैं। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर ज्वाइन नहीं किए हैं तो अभी तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। तो टाइप of pumps ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप इंटरव्यू वगैरह में भी जाओगे तो आपसे पूछा जाता है कि टाइप्स ऑफ pump कितने होते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, इससे आप लोगों को बहुत कुछ सीखने मिलेगा दोस्तों। जॉब इंटरव्यू में भी पूछा जाता है दोस्तों टाइप्स ऑफ pump के बारे में, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए समझते हैं pumps pumps कितने प्रकार के होते हैं। सोचिए आपसे किसी ने क्वेश्चन किया तो आपको आंसर देना है दो टाइप के pump होते हैं, डायनेमिक pump और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट pump. यही दो आंसर देने हैं। उसके बाद इस pump के टाइप्स बहुत प्रकार के होते हैं। और pump कितने प्रकार के होते हैं? pump दो प्रकार के होते हैं, डायनेमिक टाइप pump होते हैं और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप pump होते हैं। सबसे पहला आंसर। अब समझते हैं डायनेमिक टाइप जो pumps है उस पर कौन-कौन से pump आते हैं। डायनेमिक टाइप जो है उस पर आता है centrifugal pump और स्पेशल इफेक्ट pump. इस पे भी दो टाइप के pump आते हैं। किस तरह के? डायनेमिक में centrifugal pump और स्पेशल इफेक्ट pump. अब सेंट्रीफ्यूगल को समझेंगे और स्पेशल इफेक्ट को समझेंगे, क्या है ये सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीफ्यूगल जो होता है दोस्तों ये कॉमन pump है, आपको इंडस्ट्रियल एरिया में centrifugal pump बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। कहीं पे भी जाइए तो centrifugal pump बहुत ज़्यादा यूज किया हुआ रहता है। इस पे भी कुछ प्रकार होते हैं centrifugal pump के। एक्सल फ्लो टाइप pump है, मिक्स्ड फ्लो टाइप pump है, प्रीफेरल टाइप pump है। तो centrifugal pump में कुछ टाइप्स होते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए pump कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के pump होते हैं, dynamic pump, positive displacement pump. अब डायनेमिक pump के बारे में आपको बताना है, अगर पूछा जाए जानकारी आपको रखना चाहिए। डायनेमिक pump में centrifugal pump आते हैं, स्पेशल इफेक्ट pump आते हैं। centrifugal pump के कुछ टाइप आते हैं जैसे कि एक्सल फ्लो, मिक्स्ड फ्लो और प्रीफेरल टाइप। तो ये आपको जानकारी होना चाहिए दोस्तों। अब एक स्पेशल इफेक्ट pump मैंने बताया था कि डायनामिक में दो प्रकार होते हैं, सेंट्रीफ्यूगल को समझ गए, अभी स्पेशल इफेक्ट को समझते हैं। स्पेशल इफेक्ट pump उस pump को बोला जाता है जो कि हाई स्पीड pump रहता है, जैसे कि जेट pump.
जेट pump को स्पेशल इफेक्ट pump बोला जाता है दोस्तों। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक pump वो भी जो है स्पेशल इफेक्ट pump के कैटेगरी में आता है। तो इसको आप लोगों को ध्यान देना है, नोट करके रख लीजिए इसको। type of pump में दो टाइप आते हैं, डायनामिक और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप। डायनामिक को हम लोग समझ गए, सेंट्रीफ्यूगल टाइप आता है एक और स्पेशल इफेक्ट टाइप आता है डायनामिक में। सेंट्रीफ्यूगल में किस किस टाइप के आते हैं, एक्सल फ्लो, मैक्स्ड फ्लो और प्रीफेरल टाइप। और स्पेशल इफेक्ट में किस तरह के आते हैं, जेट pump और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक pump. सिंपल सा चीज़ है, नोट करके रख लीजिए, आपको याद आ जाएगा। डायनामिक टाइप को हम लोगों ने समझ लिया, अब समझते हैं पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप को। पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप में भी दो टाइप के आते हैं, रिसिप्रोकेटिंग और रोटरी टाइप। ठीक है, इसको आप लोगों को याद रखना है। अब रिसिप्रोकेटिंग में किस किस तरह के pump आते हैं, रिसिप्रोकेटिंग में पिस्टन टाइप के pump आते हैं, प्लंजर टाइप के pump आते हैं, डायफ्राम टाइप के pump आते हैं दोस्तों। ठीक है, और रोटरी टाइप में कैसे आते हैं, सिंगल रोटरी टाइप आता है और मल्टी रोटरी टाइप pump आता है। आपको सबसे पहले अगर कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि pump कितने टाइप के होते हैं, तो सबसे पहला आंसर आप लोगों को देना है टू टाइप के pump होते हैं, डायनेमिक टाइप और positive displacement type. Dynamic type में आप centrifugal pump का उदाहरण दे सकते हैं, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप में आप रिसिप्रोकेटिंग टाइप का उदाहरण दे सकते हैं। स्पेशल इफेक्ट भी आता है डायनेमिक में और रोटरी टाइप भी पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट में आता है। इसको आप लोगों को याद रखना है। सेंट्रीफ्यूगल और रिसिप्रोकेटिंग जो pump देख रहे हैं, दोनों टाइप में से जो एक एक pump है ज़्यादा यूज होने वाला pump है सेंट्रीफ्यूगल और रिसिप्रोकेटिंग। ये इंडस्ट्रियल एरिया में आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, थोड़ा मैं सेंट्रीफ्यूगल और रिसिप्रोकेटिंग को आप लोगों को समझा देता हूँ कि किस तरह से पहचानेंगे। centrifugal pump जो कि रोटेट होके, जो घूम के काम करता है, उसको centrifugal pump बोला जाता है। याद रखिएगा, एकदम ब्रेन में सेट कर लीजिए। जो pump घूम के और फ्लो डिस्चार्ज कर रहा, सक्शन कर रहा है, वो centrifugal pump है। अब थोड़ा reciprocrating pump के बारे में समझ लेते हैं। reciprocrating pump जो होता है वो पिस्टन के टाइप काम करता है। जैसे कि सोचिए कोई इक्विपमेंट आगे पीछे आगे पीछे बार बार हो रहा है और कंप्रेस क्रिएट कर रहा है और उसके बाद सक्शन और डिस्चार्ज कर रहा है, उस तरह के pump को reciprocrating pump बोला जाता है। आप उस pump को देख कर पहचान सकते हो कि कौन सा centrifugal pump है और कौन सा reciprocrating pump है। centrifugal pump जो होता है वो घूम कर डिस्चार्ज करता है और सक्शन करता है, और रिसिप्रोकेटिंग टाइप जो pump है वो पुल और पुश होते रहता है, regular pull push pull push होते रहेगा और सक्शन और डिस्चार्ज करते रहेगा दोस्तों।
ठीक है, तो ये आपको इसलिए मैंने बताया सेंट्रीफ्यूगल और रिसिप्रोकेटिंग टाइप के बारे में क्योंकि ये ज़्यादातर इंडस्ट्रियल एरिया में यूज होता है और इसके बारे में आप लोगों को जानना चाहिए कि कौन सा टाइप का pump सेंट्रीफ्यूगल है और कौन सा टाइप का pump reciprocrating pump है। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप लोगों को जानना चाहिए था। मैंने अब आपको दोनों pump के बारे में बताया, मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ। अगर type of pump के बारे में पूछे कोई तो आपको दो टाइप बताना है, डायनेमिक टाइप और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप। अगर डायनेमिक टाइप के बारे में आपको कुछ उदाहरण देना है तो centrifugal pump के बारे में बता सकते हैं और स्पेशल इफेक्ट pump के बारे में बता सकते हैं। centrifugal pump का भी तीन टाइप होता है, एक्सल फ्लो, मैक्स फ्लो और peripheral type. Special effect pump jet pump को और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक pump को बोला जाता है दोस्तों। Positive displacement type pump reciprocating type और रोटरी टाइप pump को बोला जाता है। रिसिप्रोकेटिंग टाइप pump में piston type pump, plunger type pump, diaphragm type pump आते हैं दोस्तों। रोटरी pump में सिंगल रोटरी pump और मल्टी रोटरी टाइप pump आते हैं दोस्तों। ये सिंपल सा चीज़ है, आप लोगों को याद रखना होगा। और सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियल में जो यूज होता है वो centrifugal pump और reciprocrating pump, ये सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो centrifugal pump जो है वो डायनेमिक टाइप pump के कैटेगरी में आता है। रिसिप्रोकेटिंग जो pump है वो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप के pump के कैटेगरी में आता है दोस्तों। इसको आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। पहचानने का तरीका मैंने बता दिया कि centrifugal pump और reciprocrating pump को किस तरह से पहचाना जाता है। सिंपल सा तरीका है जो मैंने आप लोगों को बता दिया दोस्तों। वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से कुछ भी अच्छा सीखने को मिला, आपको नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर ज्वाइन नहीं किए हैं तो अभी तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।